नमस्कार दोस्तों, RK electronic channel jharkhand में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम रिपेयर करेंगे 9 वाट LED। तो दोस्तों ये रहा मेरा 9 वाट का LED। तो इसे हमें ठीक करना है। दोस्तों ये ख़राब हो चुका है, हम इसको पहले ही खोल लिए हैं। तो इसमें हम आपको दिखाते हैं कि ख़राब कहाँ पे हुआ है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, थोड़ी सी मेरी कैमरा धुंधली नज़र आ रही है। ये देखिए दोस्तों, हमारी जो रेजिस्टेंस जो है वो जली हुई है, बिल्कुल स्पष्ट नज़र आ रही है। ये देख सकते हैं, ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों ये हमारी जली हुई है। तो इसमें कितने कंपोनेंट ख़राब है वो तो बहुत सारे कंपोनेंट ऐसी है जो कि हमें नज़र आ जाती है। तो दोस्तों ये जली हुई है और ये भी हमारी ख़राब हो चुकी है। दोस्तों अब हम इसमें लाइन डाल करके इसको सबसे पहले इस दोनों रेजिस्टेंस को हम चेंज करके देख लेंगे, इसको हम चेंज करके देख लेंगे, उसके बाद आगे फिर हम देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों अभी हम इसको चेंज करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें लाइन डालने से पहले दोस्तों इसमें हम सीरीज कनेक्शन कर लेंगे ताकि और आगे कोई ख़राब ना सामान हो, कोई कंपोनेंट आगे और ख़राब ना हो। तो ये LED 9 watt LED का जो ड्राइवर बोर्ड है, इसकी सेफ्टी के लिए हमें जो है सो सीरीज बल्ब में ही लगा करके चेक करना है। तो अभी हम इसमें सीरीज बल्ब सोल्डिंग कर दे रहे हैं। तो हमने अभी सीरीज बल्ब लगा दिया है। दोस्तों इसको हम खुद से मतलब इसको हम अब रिपेयर करेंगे। ये देखिए दोस्तों हमारा सीरीज बल्ब ग्लो हो जा रहा है, जल जा रही है, इसे जलना नहीं चाहिए। तो दोस्त-, दोस्तों इसका मतलब है कि आगे कहीं शॉर्टिंग है, तो इसे आज हम इस शॉर्टिंग को दूर करेंगे। तो अभी हम इसमें जो 102 वोल्ट की पीएफ लगी हुई है उसको हम खोल लेंगे और उसे हम मल्टीमीटर की मदद से हम इसको टेस्ट कर लेंगे। दोस्तों मल्टीमीटर को आप कंटिन्यूटी मोड पे रख, रख लीजिएगा। ये देख लीजिए हमने अपना मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड में रखा हुआ है। अब हम इसको हम टेस्ट करेंगे।
दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा मल्टीमीटर में ये बिल्कुल ठीक बताता है, लेकिन जब इसमें लाइन हम इनपुट देते हैं तो ये मतलब शॉर्ट शॉर्ट बता बताने लगता है दोस्तों। तो हमें इसको बिल्कुल साइड कर दिया है और हम दूसरा डाल दे रहे हैं इसमें। ये देख सकते हैं, ये हमने दूसरा ड्राइवर बोर्ड से खोल के लगा रहा हूँ। दोस्तों जब भी लगाए तो बिल्कुल साफ़ सुथरा लगाएं। सोल्डिंग सोल्डिंग जो जब भी आप कीजिए तो इधर उधर सोल्डिंग ना हो, बिल्कुल फ्रेश सोल्डिंग कीजिए ताकि शॉर्टिंग से हम बचे रहें और आगे कोई कंपोनेंट इसके वजह से ख़राब ना हो। तो हम इसमें सोल्ड कर दे रहे हैं, आप देख सकते हैं अभी हम इसमें सोल्डिंग कर रहे हैं। दोस्तों आप वीडियो में बने रहें, बिल्कुल ऐसी ही रोचक वीडियो हम हमने रोज़ इसमें अपलोड करते हैं। तो दोस्तों अगर इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि और साथ में बेल आइकन का बटन जो है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो ये देखिए दोस्तों हमने सोल्डिंग कर दिया। अब हम फिर से इसमें लाइन 220 वोल्ट इनपुट करेंगे। दोस्तों हमने सीरीज बल्ब अभी तक लगा के रखा है, तो जब भी टेस्ट करें तो सीरीज बल्ब लगा के ही चेक करें। ये देखिए दोस्तों अभी हमारा सीरीज बल्ब बिल्कुल बंद है, ये देख सकते हैं आप, और हमारा एलईडी बल्ब ओके हो चुका है। तो दोस्तों अब हमें इसका जो सीरीज बल्ब का कनेक्शन है वो हमें खोल लेना है और इसमें जो ये जो रेजिस्टेंस है दोस्तों, इस सीरीज बल्ब के जगह में ये जो रेजिस्टेंस है इसे हमें, ये जो रेजिस्टेंस है इसे हमें चेंज कर देना है। ठीक है दोस्तों, और एक बार फिर हम इसको चेंज करके आपको फिर से दिखाते हैं। तो अभी हम इसको खोल लेते हैं। दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो है इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है, तो देखने में ही पता लग रही है ये रेजिस्टेंस ख़राब हो चुकी है, जल गई है। तो इसे हम खोल लिए। अब हम इसमें दूसरा रेजिस्टेंस लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों ये सब कंपोनेंट हमने दूसरा ड्राइवर बोर्ड से खोल के रखा हुआ है। दोस्तों जब भी कंपोनेंट आप लगाएं तो सोल्डिंग अच्छी तरीके से कीजिए, ड्राई सोल्ड नहीं होना चाहिए दोस्तों, नहीं तो फिर बाद में इसमें कोई प्रॉब्लम आने लगती है। ड्राई सोल्ड होने से ब्लिंकिंग वगैरह की प्रॉब्लम आती है। तो जब भी हम सोल्डिंग लगाएं तो अच्छी तरीके से सोल्ड करें। तो हमारा दोनों रेजिस्टेंस लग चुका है। अब हम इसमें डायरेक्टली अब लाइन डालेंगे इसमें 220 वोल्ट, ये देख सकते हैं दोस्तों हमने सीरीज बल्ब भी खोल दिया। अब हम डायरेक्ट 220 वोल्ट डालेंगे, देख, देख लीजिए आप। ये देखिए दोस्तों हमारा एलईडी बल्ब ओके हो चुका है दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।